हलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू माई चैनल मैं परबीन भुपाल से आज मैं आपको डिलिशिस शामी कबाब बनाना सिखाऊंगी देखिए इसमें क्या-क्या डालते हैं कि यह अत्रक है मैंने आदा इंच अत्रक कर टुकड़ा लिया था लसन प्यास चैसाथ लाल मिट्च है और यह नमक है अब टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं यह करम मसाला है पिसा हुआ मेरे घर में ख़ड़ा गरम मसाला पसंद नहीं करते हैं इसलिए मैं इसको पीच कर रही यह होममेड मसाला है यह बक्रे का केमा है अगर आप चाहे तो बीफ का भी ले सकते हैं यह आदा कप चने की दाल है और पानी चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले केमा चाहेगा यह मैंने बॉश करके रखा हुआ इस कीमे को कि इसके बाद आदर कप मैंने वाश करके और विगों के इसको दाल को रखी थी आदर कप यह जाएगी और यह सब ग्राई मसाले यह ओनियन यह लस्टन अद्रक अगर आप चाहें तो इसमें पेस्टी भी डाल सकते हैं और यह गर्मसाला गलने के लिए आदा कप इसमें पानी डालेंगे और मीडियम स्लो हीट पर इसको रखेंगे बन इस्पून धनिया पाउडर भी डालिए मैं डालना भूल गई थी मैं बाद में आट कर रही हूं शुरूर में आप हाई प्लेम पे रखिए एक बिसिल आने के बाद इसको आप मीडियम स्लोप पे कर दीचें दो बिसिल आने के बाद में आप चैक कर लेते हैं कि पूरा अप्छा से हुआ कि नहीं देखिए अच्छे से यह गल गया है टेंडर हो गया है अब इसकी जिए दाल भी देखिए कितने अच्छे से इसी खड़ी खड़ी दाल होना चाहिए इसको आप दूसर परतन में ट्रा अब थंड़ा होने के बाद में इसको ग्राइंड करेंगे इस अब थंड़ा हो गया है इसको ग्राइंड करेंगे अब इसमूथ होना चाहिए यह पेस्ट इसा बन जाए है मैंने कीमा पीस के तैयार कर लिया है अब इसमें कुछ पाउडर मसाले डालेंगे इसके साब से नमक लाल मिच पाउडर गरम मसाला पाउडर यह भी एड़ करेंगे इसके अंदर यह दो प्याज है थोड़ा सा धनिया है और यह मिंट थोड़ा सा ड्राइ मिंट है यह और यह गरीन चिली यह अद्रक इसको यह डालने से टेस्ट इंहेंस करेंगे सबी चीजों को अच्छे से मिक्स करिए अच्छे से मिल जाएंगे पूरे स्पाइस और यह सब ग्रीन अच्छे कर देंगे ऐसमे अच्छे से मिक्स हो जाएंगे आदा घंटे के लिए इसको मैंने रख दिया था अब ये सके सब मसाले मिक्स हो गएंगे अब हैत में थोड़ा सा तेल लगाईए और इसको इससे बनाईए आपको जैसा मतला बनाना है जिस भी आप बड़ा या छोटे शेप में बना सकते हैं तेल लगाने से आपके हाथों में इसका बैटर नहीं लगेगा और कवाब भी अच्छी चिकने बनेंगे कीमे के यह कवाब बनके तयार है इसमें 10-12 कवाब बने हुए है अब इसको थोड़ी देर के लिए फ्रीजर में रख देंगे तो यह अच्छी से टाइट हो जाएंगे फिर उसके बाद में इसको तलना शुरू करेंगे कवाब को शेलो फ्राइब करेंगे पैन में मैंने थोड़ा सा तेल गरम करने के लिए रख दिया है तू इसको मीडियम प्लोग प्लेम पे रखेंगे इसको और कवाब तलने में कंसरम आपको पांच मिट का ताइम लगेगा गर्म गर्म कवाब खाईए चेटनी के साथ या आप रोटी के साथ नान के साथ कवाब खा सकते हैं और इंजाय करिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे थैंक्स फॉर वर्ट जी